नमस्कार दोस्तों, जिस प्रकार का परफॉर्मेंस रहा है हॉकी टीम का, चाहे वुमेन हो मेन हो, Tokyo Olympics के अंदर, और जैसा कि आपको पता होगा ऑलरेडी आज सुबह हमने 5-4 से जर्मनी को हराकर जो ब्रॉन्ज मेडल है वो अपने हाथ में कर लिया है। और कल जो है वो आपका भारतीय महिला हॉकी टीम जो है ब्रॉन्ज मेडल के लिए खेलेगी, देखेंगे कि उसमें क्या होता है। लेकिन इन सभी चीजों के बीच आपको पता होगा जो उड़ीसा सरकार है उसकी काफी ज्यादा तारीफ की जा रही है, सराहना की जा रही है। तो ऐसा क्या कारण है, ऐसा उड़ीसा ने क्या किया है जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि हॉकी के सक्सेस में उसका भी बड़ा योगदान है। उन्होंने किस तरह से जो स्पोर्ट्स है उसको प्रमोट किया है वो मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप study iq को सपोर्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे यहां पर आपको ज्वाइन का बटन दिख रहा होगा, बहुत कम दाम पर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। टोक्यो 2020 में देखिए बहुत सारी नई चीजें, काफी ज्यादा जो सिग्निफिकेंस है वो बढ़ते जा रहा है। सबसे पहला तो आपको पता होगा कि जो इस बार का कंटिंजेंट है वो सबसे लार्जेस्ट है, सबसे ज्यादा एथलीट्स हमारे कंट्री से इस बार गए हैं पिछले अगर आप हिस्ट्री निकाल के देखो तो। इसके अलावा यहां पर जो परफॉर्मेंस है वो काफी हद तक अब इंप्रूव होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन इसमें से जो सबसे ओवरवेलमिंग चीज है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज सामने निकल कर आई है, वो है आपका मेन और वुमेन की जो हॉकी टीम ने परफॉर्मेंस दिया है। कई वर्षों के बाद लग रहा है कि कहीं ना कहीं हॉकी के अंदर हम यहां पर इंप्रूवमेंट करते जा रहे हैं। इनफैक्ट इस बार आपको दिख रहा होगा कि जो दोनों हमारी टीम है, विमेन और मेन की टीम है, उनके टी शर्ट पर यहां पर आपको उड़ीसा बड़ा बड़े लेटर्स में देखने को मिल रहा है। यहां पर आप देख सकते हैं कि वुमेन हॉकी टीम के भी टी शर्ट पर उड़ीसा जो है वो लिखा हुआ है। तो बेसिकली इससे यह समझ में आता है कि जो स्पॉन्सरशिप है वो उड़ीसा सरकार के द्वारा दी गई है। और इसीलिए आप देखेंगे कि जब भी यहां पर बेहतर परफॉर्मेंस हो रहा था तो उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक जी, उनके द्वारा लगातार ट्वीट आ रहा था। और आज जब मेन हॉकी टीम जो ब्रॉन्ज जीत कर आई है उसको, उसके लिए भी उन्होंने सराहना दी। Brilliant in blue, congratulations Indian men's hockey team on the spectacular victory to give us an Olympic medal after 41 long years. तो इसके बारे में लगातार वो ट्वीट कर रहे थे, सराहना कर रहे थे। तो सबसे पहले हम यहां पर थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं उड़ीसा का क्या कनेक्शन है स्पोर्ट्स के। अगर हम देखें तो अगर हम स्पेसिफिकली हॉकी की बात करें तो विमेन और मेन दोनों के टीम में जो वाइस कैप्टन है वो आपके उड़ीसा से बिलोंग करते हैं। और यहां पर उड़ीसा अगर आप देखोगे पिछले कुछ समय से कई सारे स्पोर्ट्स पर्सन वो प्रोवाइड करता जा रहा है, जैसे कि दूती चंद जो कि, अ, स्प्रिंटर हैं वो प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा यहां पर नेशनल लेवल पर जो हॉकी प्लेयर्स हैं वहां पर भी उड़ीसा का बड़ा कंट्रीब्यूशन आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ उड़ीसा कोशिश कर रहा है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो, जो नेशनल टीम है उसको स्पॉन्सरशिप देना, ये सारे भार यहां पर उड़ीसा उठा रहा है। और आपको समझना है, जब मैं उड़ीसा की बात करता हूं तो अभी भी वो बाकी जैसे वेस्टर्न, वेस्टर्न साइड में अगर आप गुजरात, महाराष्ट्र जो इंडस्ट्रियलाइज्ड स्टेट है उसके बराबर नहीं है, जीडीपी उतनी बड़ी नहीं है, उसके बावजूद भी यहां पर स्पोर्ट्स की तरफ ध्यान देना, उसके ऊपर खर्च करना, ये अपने आप में बहुत बड़ा मायने रखता है। तो अगर हम उड़ीसा का एंट्री बताएं हॉकी के अंदर तो इसमें आपको देखने को मिलेगा कि 2018 के पहले जो सहारा है वो स्पॉन्सर किया करता था हॉकी टीम को। इनफैक्ट क्रिकेट का भी समय चला करता था जब पहले टाइम में आपने देखा होगा वहां पर भी सहारा कंट्रीब्यूट करता था, फिर उसके बाद क्रिकेट से वो चला गया, लेकिन 2018 तक फाइनली जो सहारा जो सहारा कंपनी है वो स्पॉन्सर किया करती थी। फिर इसको देखते हुए यहां पर कोई स्पॉन्सर मिल नहीं रहा था उतना ज्यादा, कोई प्राइवेट कंपनियां कोई बड़े पैमाने पर स्पॉन्सर कर सके। फिर फाइनली इसको देखते हुए जो उड़ीसा सरकार है उन्होंने कहा कि हम स्पॉन्सर करेंगे सिर्फ सीनियर टीम को नहीं, जो जूनियर टीम हो गई, सीनियर लेवल की टीम हो गई, सभी को यहां पर स्पॉन्सर किया जाएगा। और करीब 150 करोड़ की डील की गई हॉकी इंडिया के साथ, जो नेशनल लेवल पर हॉकी इंडिया है उनके साथ 150 करोड़ की डील की गई अगले पांच साल के लिए। अगले पांच साल तक ये रुपए खर्च किए जाएंगे उड़ीसा सरकार के द्वारा। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है कि पहली बार ऐसा हुआ था कि कोई राज्य सरकार ने डिसाइड किया हो कि वो नेशनल टीम को यहां पर स्पॉन्सर करेगी, तो ये काफी अद्भुत चीज देखने को मिल रहा था। उस समय तो उतना लोगों का ध्यान तो नहीं गया था, लेकिन क्योंकि अब इतना सक्सेस देखने को मिल रहा है तो अचानक से उड़ीसा की काफी ज्यादा खबरें आ रही हैं। इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि 2018 में ही उड़ीसा सरकार ने टाटा ग्रुप के साथ कोलैबोरेशन किया था और यहां पर जो भुवनेश्वर के अंदर कलिंगा स्टेडियम है वहां पर Odisha Naval Tata hockey high performance centre HPC ये यहां पर बनाया गया टाटा ग्रुप के साथ मिलकर। और इसका जो मेन मकसद था वो यही था कि जो अपकमिंग स्पोर्ट टैलेंट है हॉकी के अंदर उसको यहां पर निखारा जाए और वर्ल्ड क्लास स्पोर्ट्समैनशिप जो होता है वो यहां पर लाने की कोशिश की जाए। आप देख सकते हो ये जो कलिंगा स्टेडियम है वहां पर ये high hockey high performance centre को जो है खोला गया। इनफैक्ट वहां पर मैं आपको बता दूं तो बहुत सारी चीजें की जाती हैं। जो रेसिडेंट प्रोग्राम है बॉयज के लिए वो यहां पर कमेंस किया गया है। थर्टी वन कैडेट्स जो है वो सेलेक्ट किए गए हैं इस पूरे प्रोग्राम के तहत और करीब 12 ग्रास रूट सेंटर बताया जाता है कि वहां पर खोला गया है। 2500 यंग ट्रेनीज को यहां पर ट्रेन किया जा रहा है। जस्ट इमेजिन 2500 यंग ट्रेनीज को इस पूरे कॉम्प्लेक्स के अंदर यहां पर ट्रेन करने की भी कोशिश की जा रही है। इसके अलावा यहां पर अगर आप देखोगे हॉकी को बहुत ज्यादा एनकरेजमेंट मिला है। पिछले पांच साल में अगर आप देखिए उड़ीसा में ज्यादातर जो इवेंट्स हैं, जो इंटरनेशनल लेवल के इवेंट्स हैं वो वहां पर देखने को मिलेंगे। 2018 में वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज किया गया था उड़ीसा के द्वारा। चैंपियंस ट्रॉफी भी 2014 में देखने को मिलती है। 2017 में हॉकी वर्ल्ड लीग का जो फाइनल है वो भी किया गया। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि 2023 में दूसरी बार उड़ीसा जो है वो आपका होस्ट करेगा हॉकी वर्ल्ड कप को, और ये खेला जाएगा उड़ीसा के अंदर जो दो शहर हैं भुवनेश्वर और राउरकेला, तो ये दो जगह यहां पर खेला जाएगा। तो दूसरी बार होस्ट कर रहा है उड़ीसा जो 2023 का जो वर्ल्ड कप है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं राउरकेला में भारत का सबसे बड़ा जो हॉकी स्टेडियम है वो बनाया जा रहा है। करीब बीस हजार की कैपेसिटी होगी जो स्पेक्टेटर्स वहां पर बैठ सकेंगे। और वो पूरा जो स्टेडियम है वो बेसिकली नाम रखा गया है, आपने सुना होगा जो ट्राइबल लीडर है ब्रिटिशर्स के खिलाफ जिन्होंने लड़ा था बिरसा मुंडा, वो यहां पर उनके नाम पर इसको खोला गया है। इसके अलावा यह भी मैं आपको बता दूं कि प्लान किया जा रहा है उड़ीसा के अंदर कि सत्रह जो ब्लॉक है वहां पर सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर हर एक ब्लॉक में, जी हां हर एक ब्लॉक में ये जो सिंथेटिक टर्फ होता है, हॉकी का टर्फ है जो कि कॉस्टली आता है, उसको लगाना उसको मेंटेन करना, वो भी यहां पर बिछाया जाएगा। इसके अलावा ट्वेंटी स्पोर्ट्स हॉस्टल जो है वो राज्य के अंदर खोले जा रहे हैं। इसके अलावा एक और चीज है, भारत सरकार ने जो खेलो इंडिया का प्रोग्राम लॉन्च किया था उसके तहत पहला जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स है वो भी 2020 में उड़ीसा में खेला गया था, जिसके अंदर 4000 एथलीट पार्टिसिपेट किए थे, 176 यूनिवर्सिटी से आए थे और इसके अंदर टोटल 211 इवेंट हुए थे और पूरा 10 दिन का ये चला था, जहां पर 17 स्पोर्ट्स इवेंट्स आपको देखने को मिलते हैं। तो यू कैन जस्ट इमेजिन कि यहां पर जो आंकड़ा है उड़ीसा के लिए, लगातार कितने बड़े पैमाने पर स्पोर्ट्स को बढ़ावा दिया जा रहा है। आप सोच के देखिए, उड़ीसा अगर ऐसा कर सकता है तो भारत के बाकी राज्य अगर इतना कर पाते, अगर इसको और ज्यादा बढ़ावा देते, तो आज के डेट में जो स्पोर्ट्स हम देख रहे हैं, जब हम ओलंपिक्स के अंदर मेडल की बात करते हैं, वो कितना हद तक आज हमें इंक्रीज देखने को मिलता। तो वेल डन उड़ीसा, और यहां पर सराहना करनी चाहिए और उसी को लेकर लोगों की काफी तारीफ आ रही थी। और जब कोई मिल नहीं रहा था स्पॉन्सर, यहां पर उड़ीसा सरकार ने उनको मदद की, तो डेफिनेटली यहां पर वो बधाई के पात्र हैं। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों। जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, जैसे कि आपको पता होगा किसी भी, जैसे कोई कंपनी हो गई उसका भी खुद का एक मोटो होता है, सरकार हो गई, जो कोई राज्य हो गया उसका भी मोटो होता है। ओलंपिक्स आप देखते जा रहे हो, ओलंपिक्स का क्या मोटो है एग्जैक्टली, क्या बता सकते हो क्या मोटो है इसका? जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो अलग से टेलीग्राम पर जा सकते हैं और अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और यहां पर अगर आप study iq को सपोर्ट करना चाहते हैं तो simply click on the join button, काफी कम दाम पर आप हमें सपोर्ट कर पाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.